नवस्कार साथियो जैसा कि आप लोग जानते हैं आपका इस टाइम अगनी वीर एक्जाम चल रहे हैं तो एयर फोस 26 जुलाई 2022 आपका सेफ्ट फश्ट का आज पेपर हुआ है तो कुछ इस्टूडेंट्स ने मेरे पास उन कोशन्स को पूचा है जो आपके एयर फोस में करतूंगा तो आपका पहला कोशन का पूचा गया है देखिए अब परसन ओफ लॉंग एक्सपीरियंस यूज्वली इन सैम ओकोपेशन इसकेल यानि कि एक ऐसा ब्यक्ति जिसे लंबा अनुभव हो एक समान ही ओकोपेशन इसकेल्स में तो उसे आप कहते हैं बैटरन यानि कि अनुभवी वेटरन यानि कि अनुभवी यानि कि जहां जो वेटर बेटर जो होगा वै कैसा होना चाहिए अनुभवी इस ट्रिक से आप इससे जाद कर सकते हैं कोशन टेक बिलको ललन टो पूचा था इट विल रेंड उसके बाद आप जानते हैं विलका जब आप अगला कोशन था आपका मैनि अ मैन तो फ्रेंट्स इसमें आपको इंप्रूमेंट करना था तो वहाँ साइद मैनि आ या मैनि एन के बाद में आप जानते हैं सिंगूलर नाउन होता है तो साइद यहां जो वहां उन्होंने दिया था वो मैन दिया होगा लेकिन उसे पूरी आपका एक कंडिशनल सेंटेंस पूचा था तो उसका स्टेक्चर इस प्रकार का था इफ कंडिशनल आप जानते हैं इफ के साथ आपका सिंपल प्रियेंट होता है और प्लस में दूसरा फ्यूचर सिंपल होता है जैसे आप देख सकते हैं या मैने एक जंपल लिखा है इफ प्रियोग करते हैं अगला जो कोश्चन था आपका प्रियोग करते हैं अगला जो कोश्चन था आप लोगों का पूचा था तो फ्रेंट्स से हाँ आपको एशून एश पढ़ना था यानि जो ही या जैसे ही उसने टेलीग्राम को पढ़ा वह चिल आई चली अगले कोश्चन को देखते हैं अगला कोश्चन था प्रसांत खाली जगए वाई नाव इफ ही हैड गॉन वाई टैक्सी अगर इस कलोज को आप लोग देखें तो फ्रेंट्स से है आपका परफेक्ट में है तो आपको इधर भी परफेक्ट ही चाहिए तो आपके साब से कोड़ है उस ही बनता है इसमें लेकिन फ्रेंट्स अभी तक की बात कर रहा है केवल कलपना की बात कर रहा है इमेजन कर रहा है तो आपको मॉडल्स चाहता था था तो सोड़ रेड का आपको सोड़ रीड का प्रियो करना था चलिए अगले कोश्चन को देखते हैं आपका मीनिंग था जो आपको complete करना था तो मीनिंग आपका म, A, N, O, E और फ्रेंट्स यहाँ यू है यू, V, R, E इसका मतलब होता है इसके लिए आनि कि causal यह भी आपका पूचा गया था एक आप जानते हैं जो आप आपका 12 में भी लगा दिया गया है prepare यह जो आपका वव होता है इससे आपको noun बनाना था तो आपका preparation हो जाएगा चलिए इसमें आपने क्या किया suffix I, U, N कर दिया यानि कि यहाँ इन-fix हो गई आपकी E, ठेके friends अगला देखिए ancient आप 12 में भी काफ यह अच्छे से भी तैजारी कर रहे होंगे तो पढ़ रहे होंगे इसका antonyum पूचा था तो modern होता है या recent होता है modern ही आपको exam में दिया था यह बताया है विध्यारती ने अगला है जो question है invitable इसका मतलव होता है आपको synonyms पूचा था क्या पूचा था friends synonyms पूचा था तो आपको synonyms लिखना था sure, certain लिख सकते हैं अगर इसका antonyum बनाना है तो unseury या uncertain लिख सकते हैं वीडियो आपको कैसा लगा और paper कैसा था यही question है और भी question आएंगे तो मैं आपको बस अपलब्द कराऊंगा मिलते हैं नेक्स वीडियो में thanks for watching